दोस्तों यह बाजरी का खेत है और यहाँ पे बहुत ही पक्सी लगते है और यह नुक्सान करते है इधर तो यहाँ क्या किया है ऐसा एक भूंगरा है जिसमें अलग-अलग प्राणियों की सबकी आवाज आएगी मैं आपको अच्छी तरह से दिखाता हूँ अब देख सकते है ऐसा एक भूंगरा है और इसमें अलग-अलग प्राकार की आवाजे आती रहेगी इससे क्या होगा बहुती कम खर्चे में मतलब यह जटका मशिन है अब देख सकते हैं यह तार है जटका मशिन बांधने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी इससे क्या होगा यह बजेगा तो अलग-अलग प्राणियों की आवाज आएगी अलग-अलग प्राणियों की आवाज आएगी तो जंगली जानवर जो होते हैं सुवर निलगा ऐसे जानवर को ऐसा लगेगा कि यहाँ पे कोई है तो इस वज़े से वो आने की कोशिश नहीं करेगा क्योंकि इसमें अलग-अलग प्राकार की आवाज आती रहेगी और दूसरा जो है बाजर में जो मिलता है ऐसा भूंगरा रेडी मेट वाला उसमें क्या होता है पूरी रात चलने के बाद यह खराब हो जाता है इसकी PCB गरम होके जल जाती है तो खराब हो जाता है तो भार्म जंगरा और आप इसको चाहे कितना भी चला सकते है चोईस गंटा अर्तलिस गंटा आप चला सकते है और इसमें अलग-अलग जानवरों की आवाज आएगी फायरिंग आएगा डॉक का आवाज आएगा तो इससे क्या होगा जंगली जानवर भी ने आएगे और अगर आपन इधर मुझूद है इसलिए वो आने की कौसिस नहीं करेगा चलिए दोस्तों मैं अब आपको ये बजा के किस-किस प्रकार का आवाज आ रहा है वो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों ये शीदा बैटरी से चलेगा अब देख सकते हैं तो बैटरी हमने लगाई है ये शीदा बैटरी से चलेगा तो दोस्तों ये जो जुगाड है वो बैटरी से चलेगा और बहुती कम एंपियर में ये ओपरेट होता है मतलब इसको ज्यादा एंपियर पावर देने की जरूरत नहीं है आप किसी को लगता होगा कि ये पूरी रात नहीं चल सकता ये ज्यादा पावर खाता होगा लेकिन ये हमने ऐसे डिजाइन बनाई है इसकी ये पीसीबी की कि आप पांच या एक हपते मतलब आठ दिन तक इसको चलाएंगे फिर भी ये जो है बारा बारा इंपियर की बैटरी वो खराब नहीं मतलब डिस्चार्ज नहीं होगी और आप इसको चोईस गंटा या एक हपते उसको अगर लगता है कि यहां पर कोई है किसी इंसान की हाजरी है तो वो आने की कोशिस नहीं करता है और ये कम एंपियर पर ओप्रेट होता है मतलब बहुत ही कम वाल्टेज भी ये खाता है तो आपको बैटरी एक बार घर से लेके चार्ज करके आप लगा सकते हैं और मसीन में नहीं चलती बैटरी भी आप इसमें यूज कर सकते हो ये बहुत ही देशी जुगार है और कम कोस्ट वाला है इसमें आपको जटका मसीन है वो अगर आप नहीं लेना चाहते तो भी चलेगा और आपको जो खेत के अराउंड गेलवेने टार की जो वायरिंग करनी प जो छोटे फार्मर है जो जटका मसीन ले नहीं सकते है उसके लिए ये बहुत ही अच्छा जुगार है अगर कोई भाई लेना चाहे तो मैं डिस्क्रिप्सन में अपना मोबाइल नमबर डाल दूँगा और अगर कोई सी वेपारी को बेचने के लिए चाहिए तो भी मेरे से संपर्क कर सकता है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करना धन्यवाद